हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे हिस्ट्री। हिस्ट्री में हम पढ़ेंगे दो टॉपिक, ancient history यानी कि प्राचीन इतिहास, और साथ ही साथ हम पढ़ेंगे इसमें vediccivilization यानी कि वैदिक सभ्यता। ठीक है, तो vediccivilization में हम बहुत सारे क्वेश्चंस पढ़ेंगे, वो क्वेश्चन पढ़ेंगे जो हमारे पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं और अच्छे भी हैं जो, और ऐसे क्वेश्चन मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो क्वेश्चन आपके पेपर में कभी ना कभी आ चुके हैं। तो ये जो सीरीज़ चलने जा रही है ये आपके लेखपाल के पेपर के लिए, ठीक है दोस्तों, लेखपाल के पेपर के लिए, साथ ही साथ आपके यूपी कांस्टेबल का भी पेपर होने वाला है, ठीक है, और यूपी पीसीएस यानी कि जितने भी पे-, पेपर हैं आपके, ठीक है, वहाँ ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट और आपको बहुत ही काम आने वाला है। और आप जानते हैं कि आपके हर पेपर में जीएस आता है, तो यहाँ से कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाती हैं। चलिए, तो यहाँ पे हम क्वेश्चंस को शुरू करते हैं और पढ़ते हैं। तो हमारे सामने हमारा पहला क्वेश्चन आता है। तो दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन सामने आता है हमारे, क्या है हमारा पहला क्वेश्चन, आइए देखते हैं और साथ ही साथ हम इन सभी क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और समझते हैं। चलिए, तो हमारा पहला क्वेश्चन हमारा दोस्तों क्या है, पहला क्वेश्चन हमारा है, हड़प्पा का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, लोथल, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा और धौलावीरा। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है कि ऐसा कौन सा नगर था जो तीन भागों में विभाजित था। तो तीन भागों में जो विभाजित था उसे हम क्या कहते हैं, धौलावीरा। कौन सा ये था, ये धौलावीरा, ठीक है। तो धौलावीरा देखिए कहाँ पे है, ये गुजरात के कच्छ में है। कहाँ पे है, गुजरात के कच्छ में है, ठीक है। और आपका कालीबंगा कहाँ पे है, ये राजस्थान में आपका पड़ता है। लोथल भी आपका गुजरात में पड़ता है। ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। चलिए अब देखिए उत्तर में जो साइड था उसको क्या कहा गया था, पुर कहा गया था। और इसका एक और भी महत्वपूर्ण भाग था, ठीक है, धौलावीरा का, उसे हम कहते थे निचला शहर या अवम नगर कहते थे। तो आप पहला क्वेश्चन का आंसर जान चुके हैं, इसका आंसर क्या है, धौलावीरा। ये तीन भाग में विभाजित था। चलिए सेकंड नंबर क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। सेकंड नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, मोहनजोदड़ो का अर्थ, शब्द का अर्थ क्या है? तो मोहनजोदड़ो शब्द जो लिखा हुआ है इसका अर्थ क्या है ये हमें बताना है। तो हमारे सामने लिखा हुआ है क्या, ठीक है, पहला ऑप्शन लिखा है पसंदीदा शहर, दूसरा ऑप्शन है आपके सामने माउंट ऑफ डेड, तीसरा है रहने की जगह, और चौथा है आपका एक बाजार क्षेत्र। तो देखिए मोहनजोदड़ो को हम कहते हैं माउंट ऑफ द डेड, यानी कि हिंदी में कहते हैं मृतकों का टीला। तो मृतकों का टीला लिख देता हूँ मैं, मृतकों मृतकों का टीला, ठीक है, इस नाम से हम जानते थे किसे, मोहनजोदाड़ो को। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता में जो आपका स्नानागार था, ठीक है, जो स्नानागार था ये आपको कहाँ पे मिला था दोस्तों, ये भी आपको मोहनजोदाड़ो में ही मिला था, ठीक है। अब देखिए ये कितना था, ये सात मीटर चौड़ा था और ग्यारह पॉइंट आठ आठ मीटर क्या था, ये लंबा था और टू पॉइंट फोर मीटर क्या था, ये गहरा था। तो मैं लिख भी देता हूँ कि जो स्नानागार था उसकी लंबाई कितनी थी दोस्तों, eleven point eight eight metre, ठीक है, ये लंबाई थी इसकी। और इसकी चौड़ाई यानी कि कितनी थी, ये थी seven point zero one metre. और ये गहरा कितना था यानी कि इसकी डेप्थ कितनी थी, हाइट कितनी थी, तो ये थी two point four three metre. ये भी आप जान जा समझ गए होंगे। और ये कहाँ पे मिला था आपको, मोहनजोदाड़ो में मिला था। और साथ ही साथ जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी वहाँ की जो लिपि थी वो कहती थी भाव चित्रात्मक थी, यानी कि चित्रों के हिसाब से सारी चीज़ें वहाँ पे समझी जाती थी। और जो लिपि थी सिंधु घाटी सभ्यता था ये कैसे लिखी जाती थी, दाएँ से बाएँ तरफ की ओर लिखी जाती थी, यानी कि इस तरफ से इस तरफ की ओर लिखी जाती थी इस लिपि को। चलिए दो क्वेश्चन हो गया और इसका आंसर आपको दोस्तों क्या था, मोहनजोदाड़ो का शब्द का अर्थ क्या होता है, माउंट ऑफ द डेड. चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे सामने आ गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इसमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो पहला है आपके सामने, सिंधु लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे, ठीक है, उन्होंने लकड़ी के बक्से में अनाज भंडारित किया। सिंधु घाटी सभ्यता पंजाब, सिंध, गुजरात, राजस्थान और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों को कवर करती है। सिंधु लोग कुत्ते, बिल्ली और घोड़ों को बड़े पैमाने पर पालते थे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आ, क्या दिक्कत था कि इसमें कौन सा कथन आपका क्या है, सत्य है। तो ये है सिंधु लोग कपास का उत्पादन करने वाले क्या थे, पहले आदमी थे, ठीक है। क्योंकि जो हमारे यहाँ पे कपास यानी कि जो रुई की खेती की जाती है ये बहुत ही पुरानी है और ये ऋग्वैदिक काल से ही इसकी खेती की जा रही है, ठीक है। चलिए अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के जो हड़प्पा निवासी थे वो कपास के उत्पादन में पूरी दुनिया में किस नंबर पे थे, प्रथम स्थान पे थे, ये भी आप जानेंगे। चलिए अब ये आप ध्यान में रखेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता भारत की प्राचीन क्या थी, नगरीय सभ्यता थी, ये भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जब घर बनाए गए थे, ठीक है, तो घरों के लिए कौन सी जो पद्धति होती है वो अपनाई गई थी, तो ये अपनाई गई थी ग्रिड पद्धति। कौन सी पद्धति अपनाई गई थी, ग्रिड पद्धति, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे।
क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे सामने, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? अब देखिए लोथल की खुदाई की खोज आपसे पूछ लिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे लोथल की खुदाई की जो आ, किसने किया था, तो ये किया था भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया। कब किया गया था? 1955 से लेके 1960 के बीच में, ठीक है। अब जिन्होंने खोज की थी उनका नाम क्या था, तो इनका नाम था एस आर राव। क्या नाम था दोस्तों? एस आर राव। और लोथल कहाँ पे है आपका? गुजरात में, ये ध्यान रखेंगे आप, गुजरात में है। और क्या ध्यान रखेंगे आप, इसकी खुदाई कब की गई थी? 1957 में, ठीक है। वही मैंने बताया कि 1955 से लेकर 60 के बीच में। अब ये किसका हिस्सा था, या स्थान जो हिस्सा है ये किसका हिस्सा है? हड़प्पा सभ्यता का हिस्सा है, तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे क्वेश्चन में। चलिए आगे आते हैं, ये आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने क्या लिखा हुआ है, सिंधु सभ्यता में घोड़े की अस्थियों का अवशेष कहाँ मिला था? तो घोड़े की अस्थियों का अवशेष दोस्तों मिला था बनावली, चुहंदड़ो, लोथल या सुरकोटदा। तो ये मिला था आपको कहाँ पे? सुरकोटदा में। सुरकोटदा आपका कहाँ पे है? गुजरात के कच्छ जिले में, ठीक है, गुजरात के कच्छ जिले में, ठीक है। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। चलिए अब यहाँ पे क्या हुआ था, जो यहाँ पे घोड़े की जो अस्थियाँ थी एक जो कब्र होता है उसमें मिली थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई और छोटी-छोटी मूर्तियाँ भी मिली थी घोड़ों की, ठीक है, कहाँ पे? सुरकोटदा में। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आपसे सिंपल पूछा गया था। अब सिक्स नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा है सिक्स नंबर क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? यानी कि इसमें ऐसा स्थल बताना है जो सिंधु घाटी सभ्यता से उसका कोई मतलब नहीं था। कालीबंगन, रोपड़, पाटलिपुत्र और लोथल। तो यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता से जो स्थल संबंधित नहीं है वो कौन सा है? ये है आपका पाटलिपुत्र। अब देखिए पाटलिपुत्र के बारे में हम क्या जानेंगे। देखिए पहली बात तो हम थोड़ी बहुत चीज़ें और जान लेते हैं कि लोथल से हमें क्या-क्या मिली थी। युगल समाधि मिली थी, पत्तन मिला था यानी कि बंदरगाह मिला था, घोड़े के अवशेष मिले थे, ठीक है, और धान की भूसी मिली थी कहाँ से? लोथल से। अब देखिए रोपड़ से हमें क्या-क्या मिला था? तांबे की कुल्हाड़ी, क्या मिली थी दोस्तों? देखिए इसका आंसर पाटलिपुत्र है, आप जान जाइएगा। अब देखिए रोपड़ में क्या-क्या मिला था ये मैं बताता हूँ। तांबे की मूर्तियाँ, तांबे की कुल्हाड़ी मिली थी दोस्तों। क्या मिली थी? तांबे की कुल्हाड़ी मिली थी कहाँ पे? रोपड़ में। और मानव कंकाल के साथ कुत्ता भी कहाँ पे आपका मिला था? यानी कि मानव के साथ कुत्ते को भी दफना दिया जाता था कहाँ पे? ये चीज़ कहाँ पे मिली थी आपकी? रोपड़ में, ठीक है। फिर आते हैं कालीबंगा में। तो कालीबंगा में हमें क्या-क्या मिला था? चलिए अब इसको रिमूव करता हूँ मैं, ठीक है।
इसको रिमूव कर दिया। अब कालीबंगा में देख लेते हैं क्या क्या मिला था। तो कालीबंगा में हमें क्या मिला था दोस्तों? जुते हुए खेत, यानी कि खेतों की जुताई किए हुए मिले थे। अग्निकुंड मिला था, ठीक है, अग्निकुंड भी हमें कहाँ मिला था? कालीबंगा में, अग्निकुंड, ठीक है। चलिए इतनी चीज़ें आप समझ चुके हैं। अब देखिए पाटलिपुत्र पे आते हैं, तो पाटलिपुत्र का इसका आंसर हो गया, क्योंकि इसका कोई भी आपका मतलब नहीं है किससे, सिंधु घाटी सभ्यता से। तो पाटलिपुत्र में क्या हुआ था? तीसरी, तृतीय बौद्ध संगति, ठीक है, तृतीय बौद्ध सभा, ये कहाँ पे आयोजित की गई थी? पाटलिपुत्र में। और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? मोगालीपुत्र। कौन थे? मोगलीपुत्र, मोगलीपुत्र तिस, ठीक है। तो मोगालीपुत्र कौन थे? इसके अध्यक्ष थे किसके? तृतीय बौद्ध सभा के। ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए ये किससे संबंधित है? ये राजा अशोक से संबंधित है, ये आप ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे आते हैं, इतनी चीज़ें आप समझ चुके होंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में सेवन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है? तो उप उपनयन जो संस्कार होता है ये हिंदू धर्म में काफ़ी माना जाना आपका है। तो ये है क्या? तो पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, बच्चे को एक औपचारिक नाम दिया जाता है, बच्चे को सूर्य और चंद्र के औपचारिक दर्शन कराए जाते हैं, बच्चे को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है, बच्चे को विवाह कराया जाता है। तो देखिए उपनयन समारोह में क्या होता है कि बच्चे को जनेऊ धारण कराया जाता है। इसे हम दूसरे नाम से भी जानते हैं, यज्ञोपवीत, यज्ञोपवीत संस्कार, ठीक है। तो क्वेश्चन जैसे आपसे अलग तरीके से पूछ लिया जाएगा तो आप भ्रमित नहीं होंगे। इसी उपनयन समारोह को हम यज्ञोपवीत संस्कार भी के नाम से भी इसे हम जानते हैं, ठीक है। इसमें जनेऊ धारण कराया जाता है बच्चों को, ठीक है। चलिए अब इस संस्कार के बाद क्या किया जाता है? बालकों को द्विज कहा जाता था, ठीक है। पहले के टाइम में क्या कहा जाता था? द्विज कहा जाता था। चलिए अब ये आपने समझ में आ गया होगा कि उपनयन समारोह क्या होता है, जनेऊ धारण कराया जाता है बच्चों को, और साथ ही साथ इसका दूसरा नाम क्या है? यज्ञोपवीत संस्कार। चलिए एट नंबर पे आते हैं। एट नंबर क्वेश्चन आपका है, सत्यमेव जयते महाकाव्य किस महाकाव्य से लिया गया है? शतपथ ब्राह्मण से, रामायण से, मुंडकोपनिषद से या महाभारत से? तो आप सभी लोगों को पता है कि ये कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से। कहाँ से लेकर लिया गया है? मुंडक उपनिषद से, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे मुंडकोपनिषद किससे संबंधित है, किस वेद से संबंधित है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये है अथर्ववेद, कौन सा है? अथर्ववेद। अथर्ववेद से ये क्या है दोस्तों? संबंधित है कौन? आपका मुंडकोपनिषद। ठीक है, अब देखिए सत्यमेव जयते उत्तर प्रदेश में कहाँ, देखिए सारनाथ जो राजा अशोक थे, ठीक है, मौर्य सम्राट, तो इन्होंने सारनाथ में क्या है, सिंह स्तंभ है, ठीक है, सिंह वाला है, चार शेर वाले, ठीक है। तो यहाँ पे इसके नीचे ही क्या लिखा हुआ है, सत्यमेव जयते, इसका अर्थ क्या होता है, सत्य की हमेशा विजय होती है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ये मुंडकोपनिषद आप समझ चुके हैं, अथर्ववेद से संबंधित है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा आ गया है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान सिद्धांत पर बल देता है? ठीक है, तो कौन सा जो आपका सिद्धांत पे बल देता है, तो ये है दोस्तों योग दर्शन, वेदांत दर्शन, सांख्य दर्शन। तो इसका आंसर क्या है आपका, ऑप्शन नंबर डी, उपनिषद। ठीक है, उपनिषद हिंदू धर्म का क्या है, महत्वपूर्ण श्रुति ग्रंथ है। ठीक है, चलिए अब आगे आते हैं इसके बारे में और क्या समझते हैं। दुनिया के कई दार्शनिक उपनिषद को सबसे अच्छा ज्ञान कोश मानते हैं। ठीक है, संस्कृत से जुड़े सत्रहवीं शताब्दी में दारा शिकोह ने उपनिषद का फारसी अनुवाद सिरे अकबर नाम से किया। तो देखिए पहली बात तो आपसे ये पूछा जाएगा कि जो उपनिषद थे इ-, इनको फारसी में अनुवाद किसने किया था, तो उनका नाम था दारा शिकोह। ठीक है, और किस नाम से किया था, वो किया था सिरे अकबर। क्या था? सिरे अकबर। ठीक है, चलिए ये भी ध्यान में आप रखेंगे। चलिए टेन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस देवता के सर्वाधिक महत्व का वर्णन किया गया है? तो ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा जिसके बारे में बताया गया है वो देवता हैं हमारे कौन? ऑप्शन नंबर बी इंद्र। ठीक है, ऋग्वेद हमारा क्या है, सबसे प्राचीनतम वेद है, यानी कि सबसे पुराना वेद आपसे अगर पूछा जाएगा तो कौन है, वो है आपका ऋग्वेद। इसमें देखिए क्या है, दस सौ अट्ठाईस कितने हैं, सूक्त हैं। क्या है, सूक्त हैं। और इसमें क्या है, दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं। ठीक है, चलिए और क्या क्या है इंद्र के लिए, ठीक है, कितनी रचनाएं की गई हैं, 250। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। और अग्नि के लिए 200 ऋचाओं की वर्णन की गई है, यानी कि 250 ऋचाएं जो हैं वो किसके लिए हैं, इंद्र के लिए हैं। ठीक है, और 200 ऋचाएं किसके लिए हैं, अग्नि के लिए हैं। ठीक है, चलिए तो सर्वाधिक वर्णन ऋग्वेद में किसके बारे में किया गया है, इंद्र के बारे में, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 पे।
इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या है? प्राचीनतम वेद कौन सा है दोस्तों? तो मैंने अभी बता दिया था, चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो सबसे पुराना वेद आपका कौन सा है? ऋग्वेद है। सबसे पुराना वेद आपका कौन सा है? ऋग्वेद। ठीक है, और इसके बारे में हमने बता ही दिया था कितने हैं, दस एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, दस हज़ार चार सौ बासठ ऋचाएँ हैं। सबसे ज़्यादा देखिए ऋग्वेद को पढ़ने वाले ऋषि को क्या कहते हैं? होत्री कहते हैं। क्या कहते हैं? होत्री कहते हैं। ठीक है, तो जो ऋग्वेद पढ़ते थे, ठीक है, ऋषि, उन्हें हम क्या कहते थे? होत्री कहते थे। ठीक है, चलिए ये चीज़ आप समझ चुके हैं। आते हैं अपने अगले क्वेश्चंस पे। सबसे प्राचीनतम वेद आपका कौन सा है? ऋग्वेद। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातन ग्रंथ में अपराध और अपराधी का जिक्र आता है? अर्थशास्त्र, मनुस्मृति, न्याय मीमांसा या उपयुक्त सभी। तो अपराध और अपराधी के बारे में जिक्र आता है तो इन सभी में आता है, अर्थशास्त्र, मनुस्मृति और साथ ही साथ सभी में, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। चलिए अब आते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण के डैश ब्राह्मण के मूल पाठ हैं, किसके हैं? तो शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण किसमें आते हैं दोस्तों, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका आंसर है यजुर्वेद। क्या है? यजुर्वेद। ठीक है, अब देखिए ऋग्वेद में कौन कौन से आते हैं? ऐतरेय ब्राह्मण, सांख्याय और कौशितकीय ब्राह्मण। शुक्ल यजुर्वेद में क्या आता है? शतपथ ब्राह्मण। और कृष्ण यजुर्वेद में क्या आता है? तैत्तिरीय ब्राह्मण। सामवेद में क्या आता है? पंचविश, षड्विश और जैमिनीय ब्राह्मण। और अथर्ववेद में आपका आता है गोपथ ब्राह्मण। ठीक है, तो अगर मेरी बात आप ध्यान से सुनेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। ठीक है, चलिए अब आते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे, सॉरी फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पे। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? यजुर्वेद। यजुर्वेद दो पार्ट में है, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। तो कृष्ण शुक्ल यजुर्वेद में क्या आता है? शतपथ ब्राह्मण। और कृष्ण यजुर्वेद में क्या आता है? तैत्तिरीय ब्राह्मण। अब आते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में, ऋग्वेद में निहित गायत्री मंत्र किस देवता को समर्पित है? ठीक है, अग्नि, मारुत, इंद्री या सावित्री। तो इसका आंसर क्या है? सावित्री में। और देखिए ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? ऋग्वेद में मंडल हैं आपके कितने? दस मंडल हैं इसमें। कितने मंडल हैं दोस्तों? दस मंडल, यानी कि ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? दस मंडल। ठीक है, ये चीज़ आप जान सकते हैं। और देखिए ये जो मंत्र है ये किसने दिया था? ठीक है, इस मंडल की रचना किसने की थी जिसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख है? तो ये हैं विश्वामित्र, ऋषि विश्वामित्र ने किया था। चलिए आगे आते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे।
सर्वाधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? ये क्वेश्चन बार बार पेपर में कई बार पूछा गया है कि सबसे पुराना पुराण कौन सा है। तो ये है आपका मत्स्य पुराण। सबसे पुराना पुराण जो है आपका, सबसे प्राचीन पुराण है, ये आपका कौन सा है? मत्स्य पुराण, ठीक है। इसमें क्या है? ऐतिहासिक कथाएँ हैं और इनकी संख्या कितनी है दोस्तों? अट्ठारह, ठीक है, कितनी है? अट्ठारह। अब देखिए जिनमें से पांच मत्स्य, वायु, ठीक है, और विष्णु, ब्राह्मण, भागवत पुराण, इस तरीके से कई है। और देखिए सबसे पुराणों में सबसे प्राचीन और प्रमाणिक आपका कौन सा है? यह है आपका मत्स्य पुराण, ठीक है। चलिए आगे आते हैं सेवन सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन सा उपवेद नहीं है? उपवेद नहीं है, ठीक है। चलिए तो उपवेद जो है ये आपका चार ऑप्शन है, धनुर्वेद, शस्त्र शास्त्र, आयुर्वेद। तो इसका आंसर है आपका कौन सा? योगवेद, किस कोई भी उपवेद नहीं है। अब देखिए जो धनुर्वेद और शस्त्र शास्त्र, ठीक है, धनुर्वेद और शस्त्र शास्त्र ये दोनों जो है ये किसके हैं? आयुर्वेद के उपवेद हैं। किसके हैं? आयुर्वेद के उपवेद हैं, जबकि योगवेद उपवेद आपका क्या है? नहीं है। अब देखिए आयुर्वेद किसका है? तो आयुर्वेद आपका, ठीक है, धनुर्वेद, धनुर्वेद किसका है? यजुर्वेद का, ठीक है। सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, देखिए थोड़ा सा देखिए पहले इसमें क्या है, जो शस्त्र शास्त्र है, ठीक है, ये आयुर्वेद का उपयोग है। किसका है? आयुर्वेद का। चलिए मैं लिख देता हूँ आयुर्वेद, ठीक है। फिर आपका आता है योगवेद, उपवेद नहीं है, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या आता है, धनुर्वेद। धनुर्वेद किसका उपवेद है? यजुर्वेद का। किसका है दोस्तों? यजुर्वेद का, ठीक है। फिर आपके सामने आता है आयुर्वेद। तो आयुर्वेद किसका उपवेद है? यह है आपका ऋग्वेद का, ठीक है। और योगवेद आपका क्या है? कोई किसी का भी उपवेद नहीं है। चलिए सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन हो गया है। अब आते हैं सेवनटीन नंबर क्वेश्चन पे। वैदिक देवता इंद्र किसके हैं? वैदिक देवता इंद्र किसके देवता हैं? हवा के, तूफान के, वर्षा एवं चक्रवात के या अग्नि के? तो कौन है? वर्षा एवं चक्रवात के देवता हैं कौन? भगवान इंद्र, ठीक है। चलिए अब देखिए ऋग्वेद में इंद्र के लिए कितनी ऋचाओं का वर्णन किया गया है? तो अभी मैंने बताया था 250 ऋचाओं का, ठीक है। 250 ऋचाओं के बारे में जो रचना की गई है वो किसके लिए है? इंद्र के लिए। अब देखिए इंद्र का दूसरा नाम भी क्या है? पुरंदर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दुर्गों को तोड़ने वाले को क्या कहते हैं? पुरंदर कहते हैं। और युद्ध के नेता को भी क्या कहते हैं? इंद्र कहते हैं, ठीक है। चलिए अब ये जो ऋग्वेद के थे प्रमुख देवता कौन थे? यही थे इंद्र। तो दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो और ये वीडियो आपके हर जगह पे काम आएगा। आगे हम पढ़ेंगे महाजनपद काल का क्वेश्चन, जैन और बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ेंगे और ये आपके लेखपाल के पेपर है, जितने भी पेपर हैं वहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड फाइनल वीडियो देखने के thanks for watching Sudhir tutorial.